जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। मैं हूं डॉक्टर देव।
मैं हूं राजेश।
फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है जिसका टाइटल है man shoots Allahu Akbar and then goes on mad rampage.
हाँ, तो ये परसों रात के तीन बजे एक उड़ा दिया वो तो नहीं है, क्योंकि मेजर गौरव आर्य जी का ये वीडियो है, उसकी चैनल जो है मेजरली राइट उस चैनल से है। और और कुछ बड़ा हुआ है।
नहीं, ये कुछ अलग है, वो अल्लाह अकबर करके किसी ने शूट कर दिया है ऐसा कुछ।
हम्म, ये मतलब कोई और न्यूज़ भी हो सकती है, लेकिन चलिए पहले वीडियो देखते हैं, लेकिन क्योंकि ये ज़्यादातर पाकिस्तान में हो रहा है क्योंकि कई दिनों से, इसलिए मैंने यहाँ पे पाकिस्तान का जिक्र किया था। लेकिन कोई बात नहीं, वीडियो तो हम पूरा देख लेते हैं, फिर हम पता चल ही जाएगा कि एग्जैक्टली न्यूज़ क्या है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
और चैनल पर पहली बार अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मेजर गौरव आर्य और आप देख रहे हैं मेजरली राइट। अच्छा दोस्तों, ये जो फ्रांस में जो इमिग्रेंट्स आए थे बाहर से, कुछ खास आठ दस मुस्लिम देशों से, आ, ये इन्होंने एक तो फ्रांस को आग लगाई, फिर ये चाकू छुरी ये सब।
अरे हाँ, वो रिटर्न स्टार्ट।
अब एक लेटेस्ट कांड फ्रांस में हो गया। ये कांड कल हुआ था दोस्तों, और कांड इस प्रकार से हुआ कि आईफिल टावर आप सब लोग जानते हैं, सबने अगर देखा नहीं होगा तो कम से कम फोटो आईफिल टावर ने देखी की देखी होगी आप लोगों ने, और बड़ा एक मशहूर लैंडमार्क है, and I think it is the most famous landmark in all of France. Eiffel Tower से बड़ा कोई लैंडमार्क है नहीं वहाँ पे, in terms of reputation, in terms of you know the sheer history of the Eiffel Tower. अच्छा, हुआ क्या इसमें, आईफिल टावर के बगल में एक बंदा आया वहाँ पे, लोग वहाँ पे टूरिस्ट वूरिस्ट थे, उसने रैंडम दो लोगों को जिनको वो जानता तक नहीं था, उसने चाकू से मारा। पहले बोला अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर बोलने के बाद चाकू से मारा, एक बंदा मर गया, दो बंदे घायल हो गए दोस्तों। अच्छा, फिर फ्रांस में आ, इसके पीछे काफ़ी रोष, गम गुस्सा पाया गया, और उससे पूछा कि भाई आप आपने मारा क्यों ऐसे अचानक, आप तो इनको जानते नहीं हैं। देखिए लॉजिक ये होता है कि अगर मेरी आपकी दुश्मनी है, मारना मुझे फिर भी नहीं चाहिए, मारना मुझे फिर भी नहीं चाहिए, लेकिन एक लॉजिक समझ में आता है कि हाँ यार, इसका you know इस आदमी से आ, कुछ कुछ प्रॉब्लम है, तो इस आदमी से प्रॉब्लम है और इसलिए मारा है। मारना फिर भी गलत है मैं कह रहा हूं, लेकिन आपको कनेक्शन, यहां पे कोई कनेक्शन है ही नहीं, यहां वो जानता भी नहीं उन लोगों को, उसने बस अल्लाह अकबर बोला, चाकू मारा। पूछा क्यों करा भाई, तो कह रहा है कि नहीं, मुसलमानों के खिलाफ जो अफगानिस्तान में हुआ या फिर जो पैलेस्टीन में हो रहा है उससे मुझे बड़ा गुस्सा है, इसलिए मैंने इनको निपटा दिया। अब लोग कंफ्यूज वहां पे कि भाई ये जिनको तुमने मारा जान से, एक बंदे को मारा और दो लोगों को गंभीर रूप से घायल करा, इनका क्या लेना देना है पैलेस्टीन से और क्या लेना देना है अफगानिस्तान से। तो बेसिकली मैं आपको बताता हूं इशू क्या है। ये जो रेडिकल इस्लामिस्ट्स हैं जो इस तरीके की हरकतें करते हैं, they find every Christian, every Jew guilty of whatever has happened. यानी कि आ, अगर एक ईसाई ने, क्योंकि ये लड़ाई धर्म के लिए हो रही है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, इसलिए मैं ईसाई और यहूदी और मुसलमान ये सब वर्ड्स यूज कर रहा हूं, ठीक है ना, और बड़ी जिम्मेदारी के साथ कर रहा हूं। तो जो रेडिकल्स होते हैं ना, जो एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी के होते हैं, इस्लामिस्ट होते हैं, उनका क्या मामला है कि वो सोचते हैं कि चलो ठीक है, अमेरिका के एक फाइटर पायलट ने, अमेरिका जो हजारों किलोमीटर दूर है यूरोप से, हजारों किलोमीटर दूर, अलग अलग टाइम जोन में है, वहां से अगर एक पायलट जहाज उड़ाता है और अफगानिस्तान पे बम मारता है, आज से 10 साल पहले, 15 साल पहले, या फिर वहां का एक बंदा बम मारता है या ड्रोन मारता है, जो भी है एक्स वाई जेड, उसका बदला मैं किसी रैंडम ईसाई से फ्रांस में ले सकता हूं, 60-70 साल के बुड्ढे का, जो कभी ना कभी अमेरिका गया, ना उसको इंग्लिश आती बोलनी, ना वो कभी अफगानिस्तान, उसका कोई लेना देना नहीं है, पर क्योंकि वो कई दशक पहले एक ईसाई घर में पैदा हुआ था इसलिए वो गिल्टी है। मैं आपको साफ तौर पे बता रहा हूं ये हो क्यों रहा है। मेरी बात आपको कड़वी लगेगी, मेरी बात आपको थोड़ी सी सख्त लगेगी, लेकिन दोस्तों ऐसा है कि हम लोग मेजरली राइट पे या फिर चाणक्य डायलॉग्स या चाणक्य फोरम पे हम लोग हर समय कोशिश करते हैं कि जितना कड़वा बोलें, जितना सच बोलें, हम गलत बोलते हैं तो हमें टोकिए, अगर हमने कभी झूठ बोला है तो हमें टोकिए कि मेजर साहब ये बात आपकी गलत है, ये खबर आपने गलत दी थी, मैं आपके सामने हाथ जोड़ के अपोलोजाइज करूंगा कि भाई मुझसे गलती हो गई, लेकिन जो सच है वो तो बॉस बोलना पड़ेगा। आपने पूरे ईसाइयों को गिल्टी माना, आपने पूरे यहूदियों को गुनहगार माना, क्योंकि एक किसी ने कुछ काम करा था कई साल पहले कहीं और, जिसको यह बंदा जानता भी नहीं है। लेकिन अगर आप वही चीज, वही चीज अगर मुसलमान के खिलाफ करेंगे फिर इस्लामोफोबिया है, फिर इस्लामोफोबिया। फिर आपने, ठीक है, अगर उसामा बिन लादेन बहुत बुरा आदमी था, ठीक है, लेकिन बाकी तो ठीक, मैं ये नहीं कह रहा बाकी गलत है, बाकी तो ठीक है ही हैं, मुस्लिम्स की बात कर रहा हूं, उसमें कोई शक नहीं है मुझे कि बाकी ठीक नहीं है, लेकिन फिर यही चीज़ ईसाइयों के साथ नहीं करनी चाहिए, यही चीज़ यहूदियों के साथ नहीं करनी चाहिए। इंग्लैंड में क्या हो रहा है, अट्ठानबे प्रतिशत यहूदी ये कहते हैं कि जब एक प्रो पैलेस्टीनियन रैली निकलती है हम लोग जाने से डरते हैं। क्यों? जो इंग्लैंड में यहूदी रह रहा है उसका क्या लेना देना है इसराइल में क्या हो रहा है उससे, उसका क्या लेना देना है? आप बताइए, कुछ लेना देना है? नहीं, लेकिन उसको भी धमकाएंगे क्योंकि वो एक यहूदी घर में पैदा हुआ है। और अगर आप उल्टी कार्रवाई करें तो फिर आप इस्लामोफोबिया कर रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूं और क्या क्या हुआ फ्रांस में। दोस्तों, इसी साल अक्टूबर में एक टीचर को मार दिया हाई स्कूल में, आरास करके एक शहर है, वहां पे दो बंदे घायल हुए थे, एक टीचर को जान से मार दिया था, वही बंदे ने अल्लाह अकबर बोल के टीचर को निपटा दिया, ठीक है ना।
जुलाई में एक आदमी का सर कलम कर दिया, बीहेड कर दिया, बिल्कुल धड़ से अलग कर दिया सर को, और चार अलग लोगों को इंजर करा गया बड़े seriously, knife attack in a church in Nice. अब इसके अलावा जो जून जुलाई में राइट्स हुई थी जिसमें आधा फ्रांस फूक गया था, ये सब आपको पता है। ये हो क्यों रहा है मैं बता रहा हूं आपको, क्योंकि फ्रांस, जर्मनी, इंग्लैंड, ये सब देशों ने, राइट, ये नहीं देखा कि जो हमारे देश में आके सेटल हो रहा है आ, वो है कौन, वो है कौन। भाई आप अपने घर में भी किसी को बुलाते हैं तो आप जानते हैं ना वो है कौन। आपने अगर घर के दरवाजे खोल दिए कि हाँ जो भी है बाहर आ जाओ मेरे घर, आ जाओ मेरे घर, फिर आपके घर में कल कुछ होता है तो फिर आप कंप्लेन नहीं कर सकते, फिर आपका अधिकार नहीं है कंप्लेन करने का। ये जो फ्रांस में हो रहा है मैं आपको बता रहा हूं ये और बढ़ेगा, ये और बढ़ता चला जाएगा। ये कत्लो गारत, ये जलाना, ये ये बिल्डिंगें फूंकना, ये ऑटोमोबाइल में आग लगाना, ये कभी नहीं रुकेगा, ये चलता चलेगा। ये अब ट्रेन ने स्पीड पकड़ ली है, ये और होगा। अब मैं बता रहा हूं कल किसी को बुरा लगेगा, वो हथियार लेके पांच लोगों को गिरा देगा, बोलेगा कि ठीक है मैंने ना आ, मैंने जर्मनी में पांच बंदे मार दिए। बोला भाई साहब आपने क्यों मारे जर्मनी में? हमने जर्मनी में इसलिए मारे क्योंकि, सुनिएगा लॉजिक, हमने जर्मनी में पांच बंदे इसलिए मारे क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में कोई ईसाई था, राइट, ऑस्ट्रेलिया में कोई ईसाई था, उसने सोशल मीडिया पे लिखा था कि मैं इजराइल के साथ खड़ा हूं। अब हम ऑस्ट्रेलिया तो पहुंच नहीं सकते, हम तो जर्मनी में हैं, इसलिए हमने जर्मनी में उसके एवज में हमने पांच ईसाई यहां पे निपटा दिए। ये लॉजिक है भाई साहब इनका, ये रेडिकल्स जो है इनका ये लॉजिक है। और ये लॉजिक जो है they believe it to be absolutely correct. दोस्तों लॉजिक से खतरा इतना नहीं है, पर जब आप लॉजिक पे विश्वास करने लगे, जब आप खुद आपने तथ्य बनाया और खुद आप उस पर भरोसा करते हैं, और आप जैसे कई सारे हैं, कई सौ हैं जो बिलीव करते हैं। क्या बिलीव करते हैं? आपको फिलिस्तीन का बदला लेना है। अच्छा, फिलिस्तीन में बॉम्बिंग कौन कर रहा है? इजराइलीज। इजराइलीज क्या हैं? ज्यादातर यहूदी, मैं ये नहीं कह रहा, but majority of them are Jews. कोई एक बंदे ने, पायलट ने बम करा, कोई एक एक्स वाई जेड, आपने पकड़ के फ्रांस में निपटा दिया, आपने फ्रांस को एक बंदे को मार दिया। उसकी क्या गलती थी? आपने मार दिया, मार दिया। अब क्या होगा मैं आपको बताता हूं, उसमें ना कड़वी बात है लेकिन सुननी चाहिए दोस्तों। ऐसा है कि ये रेडिकल इस्लामिस्ट ने ये नहीं देखा कि यार जिसको मैंने चाकू मारा वो तो गिल्टी है ही नहीं यार, उसने तो कुछ गलत काम नहीं करा, वो तो जानता भी नहीं है, वो तो कभी इसराइल गया नहीं, वो तो कभी अमेरिका गया नहीं, उसको तो पता भी नहीं है, पर मैंने मार दिया। अच्छा, इसी लॉजिक को अगर उल्टा करो, इसी लॉजिक को अगर उल्टा करो, इराक में एक सुसाइड बॉम्ब हुआ जिसमें अमेरिकन मारे गए, ठीक है, या अफगानिस्तान में सुसाइड हुआ, सुसाइड बॉम्ब हुआ जहां पे कुछ कैनेडियन मारे गए। अगर वही कैनेडियन कोई क्रिश्चियन हथियार लेके दो चार मुसलमानों को मारता है गोली, इनोसेंट लोग हैं, फैमिली जा रही है, जो बंदा है, जो हेड ऑफ द फैमिली है, जो आ, मर्द है उसमें, वो काम कर रहा है, सारे अपने टैक्सेस दे रहा है, लॉ अबाइडिंग है, आपने उसको मार दिया, उसके बीवी बच्चों को सबको मार दिया, ठीक है, गलत है, बिल्कुल गलत है। Is it a crime against humanity? Definitely it is, बिल्कुल गलत है, नहीं मारना चाहिए। लेकिन उसमें फिर एंगल आ जाएगा इस्लामोफोबिया का कि यार इसलिए मारा गया क्योंकि ये मुस्लिम थे, ये सच है, इसलिए मारा गया मुस्लिम थे, इनोसेंट थे, लेकिन उनका मुस्लिम होना ही उनका जुर्म इनको लगा, ये जिस पागल ने गोली चलाई थी। ये आपको हाइपोथेटिकल एग्जांपल दे रहा हूं। तो दोस्तों ये जो यहां पे चाकूबाजी हुई है ये क्या है, ये बताए कोई मुझे। जो इस बंदे ने मारा है अल्लाह अकबर बोल के, ये क्या है? ये एक्ट ऑफ टेररिज्म है, एक्ट ऑफ वायलेंस है, मर्डर है। उसके ऊपर जो यहाँ पे भारत में 302 का केस लगता है, वहां पे जो केस लगेगा वो अलग बात है। मैं आइडियोलॉजी की बात कर रहा हूं, बंदे की बात नहीं कर रहा। दैट मैन, उसका जो भी नाम है, ही इज इरेलीवेंट, उसका कोई लेना देना नहीं है। ये आइडियोलॉजी इतनी खतरनाक है, ये आइडियोलॉजी इतनी खतरनाक है, इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूं, जो वो है ना गर्ट विल्डर्स, गर्ट विल्डर्स यही तो कह रहा है, जो नेदरलैंड्स में जिसने चुनाव जीते हैं, हो सकता है वो पीएम बन जाए, ना बने, हो सकता है जो भी है, but he is got good number of votes and good number of seats. उसी प्रकार के गर्ट विल्डर्स और जगह भी जन्म ले रहे हैं पूरे यूरोप में, और वो धीरे धीरे करके दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं, एक एक करके ये, क्योंकि वो बड़ा एक नेगेटिव माइंडसेट उनमें से कुछ लोग हैं, लेकिन जो रेडिकल इस्लामिस्ट हैं उसकी काट ग्रीट विल्डर्स ही है। आपको वो बंदा अच्छा लगे बुरा लगे, इनकी काट वही है। आप समझ रहे हैं मेरी बात? अब एक बंदा था, मैं देख रहा था यूएस में, एक डॉक्टर था, साठ साल से यूएस में है, for sixty years he has lived in the United States, he has paid his taxes, और उसका पासपोर्ट भी यूएस है, सब कुछ है। यूएस ने अब बोला कि भाई सॉरी, गलती हो गई, you are no longer a US citizen, आप वापस जाइए। वो कह रहा मैं कहाँ वापस जाऊं, कौन से देश जाऊं वापस? कह रहा कोई मतलब नहीं है। उस बंदे का केस अभी अभी बड़ा गर्मा गर्मी हो रही है यूएस में कि क्या सरकार ऐसा कर सकती है, कर दिया सरकार ने, बोला निकालो यहाँ से। तो ये जो वहां पे गंद करेंगे इस तरीके से, चाकू मारा, ये मारा, जब गर्ट विल्डर्स जैसे लोग और आएंगे यूरोप में, वो एक एक करके निकालेंगे देश से वापस। उनकी पूरी पॉलिसी है, आप जाके पढ़ लीजिए उनका, आप पढ़ लीजिए इंटरनेट पे, जो खुद गर्ट विल्डर्स ने बोला है। तो ये चीज़ बड़ी खतरनाक हो रही है यूरोप में, और मुझे ऐसा लगता है कि नहीं करना चाहिए लोगों को, शांति से रहना चाहिए। और ज़्यादा लोड मत उठाओ पैलेस्टीन का, ज़्यादा लोड मत उठाओ अफगानिस्तान का, तुम्हारा कोई लेना देना नहीं ना फिलिस्तीन से ना आ, किसी एक्स वाई जेड देश से। अगर फ्रांस के हो तो फ्रांस के सगे बन के रहो। फ्रांस ने तुम्हें पनाह दी क्योंकि तुम्हारे मुल्क में आग लगी हुई थी, फ्रांस ने तुम्हें पनाह दी, अब तुम फ्रांस के सिटीजन्स को चाकू मार रहे हो।
क्योंकि किसी देश ने किसी और देश पर बम मार दिया जिसका फ्रांस से कोई लेना देना नहीं। तो बॉस अगर ऐसा करोगे फिर यहाँ पे गर्ट वेल्डर्स उठेगा और फिर वो चुन चुन के हिसाब लेगा, फिर तुम बोलोगे इस्लामोफोबिया हो गया। तो इसलिए शांति से जो भी वहां पे रह रहा है, किसी भी धर्म का है, वो ईसाई हो, मुसलमान हो, कोई भी हो, सब लोग प्यार मोहब्बत से भाईचारे में रहें, इसी में सबकी भलाई है, वरना गर्ट वेल्डर्स आ रहा है।
सो थैंक यू दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। और ये जो बात बताई गई मेरे तो भाई यार ये सीरियस मैटर है, अब इस पे तो क्या बोले यार, जिसका को किसी चीज का कुछ लेना देना नहीं है।
हम्म। यार बहुत सीरियस। हम्म। हाँ।
एफिल टावर वहाँ वो मतलब एक आप जानते हो एफिल टावर के बारे में अच्छे से जानते होंगे, ये ऐसा प्लेस है वहाँ पे बहुत टूरिस्ट आते हैं, देखने के लिए आते हैं वो जगह, ठीक है।
हम्म।
तो वहां पे जो लोग घूम रहे थे डायरेक्टली आ जाना, अल्लाह अकबर का नाम लेना और डायरेक्टली हमला कर देना, खत्म कर देना बंदे को, यार ये ये किस हिसाब का न्याय है, ठीक है।
हमला कर देना, हम्म।
तो ये मतलब एक फोबिया ही बोल सकते हैं, उससे अधिक तो क्या बोल सकते हैं। किसी को भी आप टारगेट कर लो जिसको इस बातों से कोई लेना देना है ही नहीं, उसको पता ही नहीं है कुछ, उसको यार मतलब क्या कर रहे हैं ये लोग, मेरे को समझ में नहीं आ रहा अभी। ये फिर ये कहीं ना कहीं कनेक्शन है ना, वही निकलेगा जो हर, हर बार हम उसकी वीडियो लाते हैं, ठीक है, कहीं ना कहीं कनेक्शन निकलेगा इसका। लेकिन अब ये जो सब कुछ है ना, ये लास्ट जून जुलाई महीने से बहुत बढ़ रहा है ये, और करीबन दो इस दो सालों में तो ये जो है ना हिसाब किताब ये सारा ये बहुत बढ़ चुका है।
हाँ, और फ्रांस तो पूरा मतलब हाँ,
पहले थोड़ा कम था लेकिन अब तो मतलब हद के पार जा रहा है।
और बहुत सारे कंट्री में से ये न्यूज आ रही है।
हाँ, बहुत सारे मतलब अभी जब से मतलब ये हमने करीबन ऐसी जो वीडियोज है करीबन पंद्रह से बीस डाली होगी अलग अलग कंट्रीज की, अलग अलग स्टेट की, तो हर जगह पे ये हो रहा है।
हम्म। हम्म।
और एक ही चीज का नाम आता है इस्लाम, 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 कहीं पे भी जाओ समझ में नहीं आ रहा एग्जैक्टली अब आने वाला टाइम है वो किस तरह का रहेगा।
हाँ।
फिर तो ये लोग अब तो सब लोग एक इंसान से इंसान डरने लगेगा, लोगों को बाहर निकलना मुश्किल हो जाएगा।
हाँ, तो हम्म मतलब कोई भी आकर कोई भी को मतलब ऐसे टारगेट कर देता है।
बिल्कुल, अब ये धर्म के नाम पे जो ये सब कुछ छेड़ रहा है ना, ये मेरे को लग रहा है कि अब ये ओरिजिनली कलयुग आ चुका है, ठीक है।
हम्म।
जो कलयुग का जो वर्णन किया गया है ना पुराण पुराणों में, मेरे को वही दिख रहा है, कहीं ना कहीं मेरे को वह वही दिख रहा है।
हम्म।
इंसान इंसान को काट रहा है यार, हद है यार।
हाँ, इंसान को जान ले।
ऐसी तो न्यूज में मैं कभी सुनना भी नहीं चाहता यार, मतलब बेकसूरों का इसमें क्या गलती।
हालांकि कहीं ना, चलो भाई ये इजराइल वाली अभी ये युद्ध चल रहा है, हमास वाली सब बातें हो रही, ठीक है, तो आपको इतना किसी को जी इतना पेट में दुख हो रहा है तो वहां पे जाओ ना यार।
हाँ। हाँ, चले जाना चाहिए, चले जाना चाहिए।
हाँ, लेकिन इसमें बेकसूर जो लोग हैं उनका क्या, जो जिसको इस इन लोगों के इस, ना उसको उसको इजराइल का पता है, ना उसको हमास का पता है, ना अफगानिस्तान का पता है उसको, उस लोगों का क्या?
हाँ। हम्म, जिसका कोई, हाँ। ना अफगान, हम्म, अफगानिस्तान का।
ठीक है, हालांकि जिन्होंने किया है उसके साथ करो, समझ में आता है कि भाई एक बदला था, बदला ले लिया गया, लेकिन ये कहीं का नाई मेरे को नहीं लग रहा है।
हम्म।
ठीक है, तो क्या हो रहा है अभी समझ में नहीं आ रहा दोस्तों। मैं तो इस वीडियो के माध्यम से ज़्यादा कुछ नहीं बोल पाऊंगा, बाकी सब कुछ जो कसर थी वो तो हमें जो पूरी डिटेल्स में जानकारी मेजर गौरव आर्य जी ने बता दी है।
हम्म।
फिलहाल इस वीडियो से हम आपसे विदाई लेते हैं, मिलते हैं और एक नए वीडियो में आपके साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।